चेप्टर 2 पॉइनोमियल एक्ससाइस 2.2 का दूसरा क्वेश्चन फाइंड अ क्वेश्टिक पॉइनोमियल इच विद गिवेन नंबर अज दा सम एंड प्रोड़क्ट आप इस जीरो रेस्पेक्टिविली इसके जैस पिछले वाले वीडियो में हम लोग इस सकेंड कोश्चन का फास्ट सकेंड और थर्ड कोश्चन लगा लिए थे आज हम लोग फोर्ट नंबर वाले कोश्चन से देखते हैं जो कोश्चन टू में लिखा है कि जो पहली बेलो दी है वो सम आप जीरोज की दी है और दूसरी जो दी है प्रोड़क्ट आप जीरोज की दी गई है तो आते हैं फोर्ट नंबर कोश्चन में यहां देखते है कि वन और वन दिया है तो वन क्या है अल्फा प्लस बीटा मतलब सम आफ जी रोज इसके बाद क्या निकाल लेंगे फिर इसके बाद क्या निकाल लेंगे क्या फ्रमला होता है अल्फा प्लस बीटा इन्टो एक्स प्लस अल्फा बीटा इस इक्वल तो यह फ्रमला हो गया अब अल्फा प्लस बीटा की बेलू मालूम हमको और अल्फा इन्टो बीटा की बेलू मालूम है इसमें पूट कर देंगे अल्फा प्लस बीटा कितना है वन अब अल्फा प्लस बीटा इस उकल टू वन तो क्वाड्रिक पॉइनोमियल क्या होगा बस जीरो को हटा देंगे तो एक स्कार वन हटा सकते हैं प्लस वन इस बस जीरो नहीं है यह क्या होगे हमारा एंसर चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्ट माइनस वन वाइफ फॉर वन वाइफ फॉर तो पहली वैलू किसकी दी रहती है अल्फा प्लस वीटा इस उक्वाल टू माइनस वन वाइफ फॉर और दूसरी वैलू दी है प्रोड़क्ट आप जीरो ची और हम लोग फामला किया जानते हैं क्व certificate equation का x square माइनस alpha प्लस बीटा इंटू x प्लस alpha बीटा इस उक्वोल टू 0, alpha प्लस बीटा भी भाली क्या माली हमको x square minus minus 1 by 4 इंटू x plus 1 by 4 minus क्या हो जाएगा plus 1 by 4 इंटू x plus 1 by 4 is equal to 0, यहां को जोन है तो 1 अभी इस सबका LCM जीने गे यहां कितना आ जाएगा 0 अब देखते हैं quadratic polynomial बस 0 को हटा देंगे 4x² प्लस 1x प्लस 1 यह हमारा answer आगे अब question number हम लोग देखते हैं 6 4 और 1 ठीक तो 4 जो दिया है पहला alpha प्लस beta की value दी रहती है और दूसरा किस की दी रहती है product of 0s alpha into beta अब हम लोग क्या जानते है quadratic equation का formula क्या जानते है x²-alpha प्लस beta into x plus alpha beta is equal to 0 x²-alpha प्लस beta की value कितनी है 4-4x plus alpha into beta 1 is equal to 0 तो हम लोग quadratic polynomial में क्या करते हैं 0 को हटा देते हैं तो हमारा answer क्या आएगा 4x plus 1 ठीक अब दूसरा question समाक्त हो गया है अगली बार से 2.3 exercise को देखेंगे अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो please like and subscribe thank you